हाय गाइस आशा करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो ये वाला वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों को HCPC की रजिस्ट्रेशन मिल चुका है और इंटरव्यूज वगैरह देने के लिए बिल्कुल रेडी है और बहुत सारे जॉब अप्लाई कर रहे हैं यूके में और एनएचएस में और प्राइवेट में कहीं पे भी, ठीक है? तो आपको पहली तीन चार चीज़ें हैं जो आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। पहली तो आपको बहुत अच्छे से माइक्रोसॉफ्ट टीम या स्काइप में वीडियो इंटरव्यू देना आना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कैसे वीडियो इंटरव्यू देते हैं और कैसे ये सब सारे मीटिंग वगैरह अरेंज करते हैं, कैसे इनविटेशन आता है, कैसे आपको एक्सेप्ट करना है और कैसे आपको मतलब आपको ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये सारे चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। मतलब बेसिक आपको पता होना चाहिए कि कैसे एक वीडियो इंटरव्यू होता है। इसके लिए आपको यूट्यूब में हजारों वीडियोस वगैरह मिल जाएगा, टिप्स एंड ट्रिक्स, तो आप वो वाला प्रिपेयर करो। दूसरा चीज़ आपको ये है कि आपको आपका इंग्लिश, मुझे पता है आप लोगों का इंग्लिश बहुत बढ़िया है, पर यहाँ पे जो लोग हैं इन लोगों का जो एक्सेंट है, इंग्लिश बोलने का जो तरीका है वो थोड़ा डिफरेंट है। तो इसको समझने के लिए आप इंटरव्यू से 10-15 दिन पहले से ही आप पॉडकास्ट, यूट्यूब में podcast, British accent, English accent, ये सारे कुछ वीडियोस वगैरह देखना स्टार्ट कर दो, जिससे ये रहेगा कि आपको उन वो लोग जब आपको क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तीसरी पॉइंट ये है कि आप जब भी इंटरव्यू देने के लिए, वीडियो वीडियो इंटरव्यू देने के लिए इन लोगों के साथ लाइव होंगे, जब आप इंटरव्यू दे रहे होंगे तो आपको बहुत अच्छे से ड्रेस रहना है, बिल्कुल आप टाई वाई लगा के जितना मतलब बेस्ट रहना, आपकी ड्रेसिंग सेंस बिल्कुल बेस्ट होना चाहिए। टाई लगा लो, ब्लेजर पहन लो, जो भी आप कर सकते हो, बेस्ट ड्रेसिंग सेंस के सामने रहना। और हमेशा ऐसा आपकी फेस की एक्सप्रेशन ऐसे होनी चाहिए कि आप उन लोगों के साथ बिल्कुल फ्रेंडली हो चुके हो और आप बिल्कुल एक इजी पर्सन हो, ऐसा लगना चाहिए उनको। चौथा ये है कि जब आप इंटरव्यू में क्वेश्चन आंसर करेंगे तो अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन ऐसा हुआ जो आपको नहीं आ रहा है, बिल्कुल ही ब्लैंक हो, तो आप ऐसा मत बोलना कि I am sorry I can not answer this question, ऐसा मत बोलना। भी कुछ भी थोड़ा बहुत ना, सीधा ना बोल के इनडायरेक्टली ना बोलो, लेकिन थोड़ा बहुत आप उसके जैसे yeah I heard this questions and it was in my mind, presently my mind is blank so I can not answer it, ऐसा बोलो। और थोड़ा सा डिप्लोमेटिक आंसर दो जब आपको नहीं आता है। मैं आपको, आप लोग समझ जाएंगे डिप्लोमेटिक आंसर कैसे होता है, तो आप थोड़ा सा डिप्लोमेटिक आंसर दो और मतलब डायरेक्टली उनको मना करो हाँ मुझे नहीं पता जी, ऐसा मत बोलना कभी भी, ठीक है। उसके बाद जब जब आप लोग, आप लोग आपका क्वेश्चन से खत्म हो जाता है, फिर वो लोग आपको पूछते हैं कि कोई क्वेश्चन है कि आपकी तरफ से उनके लिए, तो आप हमेशा दो या तीन क्वेश्चन प्रिपेयर करके रखो और उनको पूछो कि जैसे कि जैसे कि आप ये पूछ सकते हो कि वहाँ पे जॉब वर्क कल्चर कैसा है, शिफ्ट पैटर्न कैसा है, तो उनको लगेगा कि हाँ बंदे में इंटरेस्ट है इस जॉब के लिए और उसने रिसर्च कर रखा है और जानने की कोशिश कर रहा है। और आप ये भी पूछ सकते हो कि उस एरिया में लिविंग कॉस्ट क्या है, अगर मैं शिफ्ट करता हूँ तो रहने खाने के लिए कैसा रहेगा, तो अब महंगा है सस्ता है कैसा है। तो ये ऐसा ऐसा तीन चार क्वेश्चन आप प्रिपेयर करके रखो। और उनको पूछो, वो एंड में आपको टाइम देंगे आपको पूछने के लिए तो बिल्कुल पूछो उनको, वो उनको अच्छा लगता है पूछने से। उसके बाद है नेगोशिएशन, वो आपको बिल्कुल पूछेंगे सैलरी नेगोशिएशन के लिए। तो सैलरी नेगोशिएशन अच्छे से करो, जितना आप ऊपर ले जा सकते हो उतना आप पुश करो, बिल्कुल डरना मत, बिल्कुल डरना मत। अगर मना कर, उन लोग मना भी कर देते सैलरी के लिए, यहाँ पे इतनी जॉब है कि एक इंटरव्यू को डिपेंड मत रहो। बहुत लोग मैंने देखा है कि एक इंटरव्यू मिल गया, उनमें जितना बोल दिया मिनिमम सैलरी पे आ जाते। ये बिल्कुल ही मत करना आप, हालांकि ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए किसी को भी, पर कुछ लोगों का सर्कमस्टेंसेस ऐसा होता है कि चलो खैर वो मैं मान सकता हूँ, लेकिन आप लोग जो लोग अभी कर रहे हैं बिल्कुल मत करना, क्योंकि इस कंट्री में जो इंक्रीमेंट होती है ना, आप जितना भी अच्छा काम कर लो, इन लोगों का इंक्रीमेंट बहुत कम होता है, क्योंकि ये लोग ओवर टाइम और बाकी जॉब बहुत ज़्यादा देते हैं आप लोग। उस कंपैरिजन में आपको इंक्रीमेंट दो परसेंट तीन परसेंट ही होता है, मैक्सिमम चार परसेंट इंक्रीमेंट होता है साल में, तो ये बहुत कम है कंपेयर टू इंडिया। तो ये इनकी एक डिसएडवांटेज है, इसीलिए आप कोशिश करना कि आप पुश करो सैलरी की जब नेगोशिएशन हो रही है ईमेल पे या interview face to face interview में, ठीक है। और आप कोई भी इंफॉर्मेशन उनके साथ ये मत बोल देना कि जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि आपको बोल दिया उन्होंने भाई तुम्हें एमआरआई आता है, क्या क्या आता है, तुम ये मत बोल देना हाँ सर एमआरआई सब आता है। तो ऐसा कुछ मत बोलना कि हाँ मुझे सब आता है। आपको जितना पता है, हिंदी में एक कहावत है ना, जितनी चादर है उतना ही फैलना फैलाना, तो उतना ही फैलाना, रायता मत फैला देना कि आपको ये मत बोल देना हाँ मुझे सब आता है मैं सब कर लेता हूँ, ऐसा कभी मत बोलना। ओवर क्वालिफाइड होने की वजह से भी कुछ कुछ टाइम पे ये लोग <laughs> कैंसिल कर देते, मना कर देते। जैसे आप उनको लगेगा कि आप ओवर क्वालिफाइड हो तो वो लेंगे नहीं आपको। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको इंटरव्यू देते टाइम बहुत अच्छे से ध्यान रखना है यूके की जॉब्स के बारे में। बाकी आप अगर आप लोगों को ऐसा और टिप्स एंड ट्रिक्स जानना है तो मेरे से मेरे को कमेंट करिए, मेरे को मैसेज करिए, मैं और बताऊंगा, आप लोगों को हेल्प करूंगा, पूरा हेल्प करूंगा। और मेरे फेसबुक फेसबुक पेज को लाइक करिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ।